अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Hafsa Siddiqui और आप इस वक्त मौजूद हैं मेरे YouTube channel online tutor Hafsa Siddiqui पर। आज हम सेकेंड ईयर कॉमर्स की modern banking का चैप्टर नंबर 11 पढ़ रहे हैं और इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे bank advances और funds के बारे में। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि बैंक एडवांस और funds होते क्या हैं। स्टूडेंट्स, किसी भी बैंक के इस्टेब्लिश होने में यानी कि उसको बनाने में बहुत बड़ा रोल पब्लिक डिपॉजिट्स का होता है, क्योंकि bank funds जनरेट ही पब्लिक डिपॉजिट से होते हैं। तो बैंक को ये डिपॉजिट्स जो कि इनके पास in the form of funds bank ने लिए होते हैं एक जनरल पब्लिक से, उनको एक ना एक दिन रिटर्न भी करना होता है। इसलिए बैंक इन funds को अपनी बैलेंस शीट में एज अ लाइबिलिटी रिकॉर्ड करता है। स्टूडेंट्स, बैंक के पास जब कोई अपनी स्पेसिफिक अमाउंट डिपॉजिट करवाता है फॉर प्रॉफिट, तो बैंक को अपने प्रॉफिट के साथ साथ इस बात का भी ख्याल रखना होता है कि जो अमाउंट डिपॉजिट हुई है उसको रिटर्न तो करना ही है, लेकिन इसके साथ साथ इसमें डिपॉजिटर को इंटरेस्ट भी पे करना है। तो आप यूँ कह लें कि बैंक एक कस्टडियन के तौर से काम करता है जो कि पब्लिक के पैसों को सेफली और प्रोडक्टिवली मैनेज कर रहा होता है। ये तो हमने समझ लिया कि bank funds क्या होते हैं। नेक्स्ट अब समझ लेते हैं कि बैंक एज अ कस्टडियन किन असूलों यानी प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए डिपॉजिटर्स के फंड को सेफली और प्रोडक्टिवली यूज़ करता है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक इस चैप्टर का है principles of employing bank funds, या फिर आप ये कह सकते हैं कि प्रिंसिपल्स ऑफ इन्वेस्टमेंट। स्टूडेंट्स, हम यहाँ पे आठ प्रिंसिपल्स पढ़ेंगे जो कि बैंक फॉलो करता है, जिसमें सबसे पहले आ जाता है safety, liquidity, diversity, profitability, short term loans, judicious utilisation, legal requirements, financial liability structure. सबसे पहले हम बात करते हैं सेफ्टी की। सेफ्टी पहला और सबसे ज़रूरी उसूल है bank funds को कहीं भी इन्वेस्ट करने का। बैंक अपने तमाम funds को इन्वेस्ट करने से पहले इस बात का बहुत अच्छी तरह से इत्मीनान कर लेता है कि उसके funds ऐसी जगह इन्वेस्ट हो रहे हों जहां से प्रॉफिट हासिल किया जा सके। दरअसल स्टूडेंट्स, बैंक के पास आप समझ लें कि 80% अमाउंट पब्लिक डिपॉजिट्स की फॉर्म में होता है। तो जब कभी भी बैंक कहीं इन्वेस्ट करता है तो ये ज़रूर देखता है कि की जाने वाली इन्वेस्टमेंट से इतना प्रॉफिट हासिल हो सके जिससे बैंक खुद भी यूज़ कर सके और उससे डिपॉजिटर्स को भी इंटरेस्ट पे किया जा सके। Bank advances को किसी भी जगह इन्वेस्ट करते हुए सेफ्टी को सबसे अहमियत दी जाती है और इसीलिए बैंक कुछ स्टेप्स फॉलो करता है जिससे इन्वेस्टमेंट उसकी सेफ रहे। जैसे कि सबसे पहले बैंक हमेशा सिक्योर लोन्स इशू करता है, यानी कि अगर बैंक ने कहीं इन्वेस्ट करना है वो और जगह पे लोन्स दे के भी इन्वेस्ट करता है, ठीक है, क्योंकि जहाँ पे वो लोन, जिसको वो लोन इशू करेगा वहाँ से जो इंटरेस्ट वो हासिल करेगा उसको वो अपने डिपॉजिटर्स में भी तकसीम कर सकता है और अपने एक्सपेंसेस में पूरे करने के लिए भी वो लगा सकता है, ठीक है। तो पहली चीज़ वो क्या करता है कि हमेशा सिक्योर लोन इशू करता है और अनसिक्योर लोन्स को अवॉइड करता है।
सेकंड, बैंक अपने फंड्स को कभी भी ऐसी जगह इन्वेस्ट नहीं करता जिसके अंदर रिस्क ज़्यादा हो, या यूँ कह लें कि कोई भी ऐसा बिज़नेस जहाँ बिज़नेस के बारे में आ, ये कहा जा सकता है कि उसके बढ़ने के चांसेस कम हैं या बहुत ज़्यादा स्लो इसके अंदर इसकी ग्रोथ होगी बिज़नेस की, तो ऐसी जगह जो है बैंक इन्वेस्ट करने से थोड़ा सा अवॉइड करता है। इसके बाद फिर बैंक कभी भी अपनी सारी इन्वेस्टमेंट एक बिजनेस में नहीं करता, हमेशा मल्टीपल जगहों पर इन्वेस्ट करता है। फिर अगली चीज़ जिसका वो ख्याल रखता है सेफ्टी के हवाले से, इसमें हम कह सकते हैं कि बैंक ऐसी जगह इन्वेस्टमेंट करता है जहाँ से इन्वेस्टमेंट ईजीली रिटर्नेबल हो, जहाँ से वो आसानी से अपनी इन्वेस्टमेंट को वापस हासिल कर सके। ठीक है, इसके बाद फिर बैंक अवॉइड करता है किसी भी रिस्की बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करने से, यानी कि वो देखता है कि किसी बिज़नेस के अंदर चांसेस जो है वो ज़्यादा अच्छे नहीं हैं कि वो चल सके या उसके अंदर रिस्क बहुत है उस बिज़नेस में, तो उस जगह पे बैंक अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं लगाता। फिर नेक्स्ट इसके अंदर जो प्रिंसिपल आता है वो आता है लिक्विडिटी। लिक्विडिटी का कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए नया नहीं है, इसको हम Accounting में भी समझ चुके हैं। बैंक अपने फंड्स को इन्वेस्ट करते वक्त इस बात को ज़रूर देखता है कि उसके तमाम असेट्स यानी इन्वेस्टमेंट ऐसी जगह इन्वेस्ट हो रही हो जो कि ईजिली लिक्विडेट यानी ईजिली कन्वर्टेबल टू कैश हो। बैंक के पास जो है वो दो तरह के असेट्स होते हैं, एक होते हैं लिक्विड असेट्स और दूसरे होते हैं फिक्स्ड असेट्स। लिक्विड असेट्स वो असेट्स होते हैं जो कि ईजिली कन्वर्टेबल टू कैश हो, और फिक्स असेट्स वो तमाम असेट्स जिनको कैश में कन्वर्ट करना थोड़ा मुश्किल हो या टाइम कंज्यूमिंग हो। जैसे कि हम बात कर लेते हैं कि बिल्डिंग हो गई, प्लॉट्स हो गए, इक्विपमेंट हो गई, मशीनरी वगैरह। ठीक है, ये असेट्स या इन्वेस्टमेंट तो है बैंक की, लेकिन इनको फौरी तौर से कैश में कन्वर्ट करना आसान नहीं होता। फिक्स असेट्स को कैश में कन्वर्ट करने में महीने भी लग सकते हैं, साल भी लग सकते हैं। ठीक है, कोई इसका फिक्स टाइम पीरियड नहीं होता कि इतनी जल्दी वो आ, जो है लिक्विडेट हो सकें। ठीक, तो अगर कोई बैंक अपनी इन्वेस्टमेंट का बड़ा हिस्सा गैर ज़रूरी फिक्स असेट्स में इन्वेस्ट कर देता है तो इसकी लिक्विडिटी पोजीशन वीक होती चली जाती है। और अगर ऐसी सिचुएशन हो जाए कि बैंक चेक्स को भी पे करने के काबिल ना रहे, यानी कि जो रोज़मर्रा के चेक्स बैंक के पास आ रहे होते हैं और बैंक के पास पैसे ही ना बचे कि वो चेक क्लियर कर सके, तो इस कंडीशन को हम टेक्निकल इंसॉल्वेंसी कहते हैं। इसलिए बैंक के फंड्स किसी भी तरह स्टक ना हो, इससे बचने के लिए बैंक लिक्विड एसेट्स में इन्वेस्टमेंट करता है जिनको ईजिली चंद घंटों या चंद दिनों में कैश में कन्वर्ट किया जा सकता हो। इसके अलावा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट होती है जिसमें बैंक इन्वेस्ट करता है और उसके अंदर आ जाते हैं short term loans, listed shares, listed bonds, call loans, discounting of bill of exchange, treasury bills. ठीक है, तो ये तमाम तर चीज़ें हमारी हो गई लिक्विडिटी के हवाले से कि पहली चीज़ वो देखता है बैंक कि जहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा है वो सेफ़ हो, दूसरी चीज़ वो देखता है कि जहाँ पे वो इन्वेस्ट कर रहा है वो वहाँ पे आ, उसके एसेट्स या उसके फंड्स जो है वो ईजिली कन्वर्टेबल टू कैश हो। थर्ड हम बात करते हैं डाइवर्सिटी की। सक्सेसफुल और safe employment of bank funds का राज छुपा है डाइवर्सिटी में। bank funds को जितना डाइवर्स वे में यानी किसी एक जगह इन्वेस्ट करने की बजाय अगर मल्टीपल सेफ जगहों पर इन्वेस्ट करता है तो उसके लिए इतना ही आसान हो जाता है तमाम इन्वेस्टमेंट को रिटर्न और मैनेज करना। अगर बैंक किसी एक स्पेसिफिक इंडस्ट्री या कंपनी में इन्वेस्ट करता है और वो बैंकरप्ट हो जाती है तो बैंक की सारी इन्वेस्टमेंट भी ज़ाया हो जाएगी। लेकिन अगर bank funds मल्टीपल जगह पर इन्वेस्ट होंगे तो दूसरी जगह से वो अपने लॉस को कुछ हद तक कवर कर लेगा। तो स्टूडेंट्स, ये बात ज़रूरी है बैंक के लिए कि वो अपने फंड्स को डाइवर्स रखे, यानी कि to diversified funds to various types of industries, और secondly to advance to a greater number of business enterprises, not to advance a big amount to a single party. ठीक है, ये तीन पॉइंट्स जो हैं ये डाइवर्सिटी के हवाले से हैं जिसको बैंक ने मद्देनज़र रखना होता है। फिर फोर्थ इसके अंदर पॉइंट आ जाता है प्रॉफिटेबिलिटी। बैंक को फंड्स इन्वेस्ट करते वक्त इस बात का ख्याल रखना होता है कि फंड्स प्रॉफिटेबल बिजनेस में इन्वेस्ट हुए हों, जहां से बैंक अपने एक्सपेंस पूरे करने के साथ साथ डिपॉजिटर्स को भी इंटरेस्ट पे कर सके और तमाम ट्रांजैक्शंस उसकी स्मूथली चलती रहे। नेक्स्ट पे आ जाता है शॉर्ट टर्म लोन्स। इन्वेस्टमेंट दो तरह की होती है, एक होती है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, दूसरी होती है long term investment. Short term investment की अगर बात करें तो इस तरह की इन्वेस्टमेंट से प्रॉफिट विद इन अ ईयर ही अर्न कर लिया जाता है, जबकि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में वो तमाम इन्वेस्टमेंट शामिल होती है जिसका रिटर्न यानी प्रॉफिट मोर देन वन ईयर होता है या फिर 20 से 25 साल या उससे भी ज़्यादा का अरसा लग सकता है। मोस्टली बैंक्स जो हैं वो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में ही इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि एक तो इससे बैंक अपने एक्सपेंसेस को ठीक तरह मैनेज कर पाता है और दूसरा बैंक के पास ज़्यादातर डिपॉजिट्स करंट और सेविंग अकाउंट्स की फॉर्म में होते हैं, जिसको अकाउंट होल्डर किसी भी वक्त विड्रॉ कर सकता है। इसलिए बैंक के पास इस अमाउंट का होना ज़रूरी होता है। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में शामिल होते हैं short term loans, discounting bills of exchange, buying central bank treasury bills और multiple kinds of securities. Next इसके अंदर जो प्रिंसिपल है वो है जुडिशियस यूटिलाइजेशन। ये बात तो आप जानते हैं कि बैंक के पास 80% अमाउंट डिपॉजिटर्स और लाइबिलिटीज़ की फॉर्म में होता है, यानी कि सिर्फ 20% अमाउंट या उससे भी कम का हिस्सा जो है वो बैंक की अपनी ओनरशिप में होता है। बैंक को फंड्स इन्वेस्ट करते हुए बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है कि इंतहाई ईमानदारी और रिसर्च करके bank funds को ऑथेंटिक जगहों पर इन्वेस्ट किया जाए, ताकि लाइबिलिटीज़ जो कि डिपॉजिट्स की फॉर्म में बैंक के पास होती हैं उनको पे किया जा सके। नेक्स्ट इसके अंदर आ जाता है लीगल कंस्ट्रेंट्स या फिर रिक्वायरमेंट्स कह सकते हैं इसको हम। गवर्नमेंट के रूल्स और रेगुलेशंस को प्रॉपरली फॉलो करना बैंक की जिम्मेदारी होती है। तो हम समझ लेते हैं कि किन रूल्स को बैंक ने फॉलो करना होता है। सबसे पहले तमाम शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स को डिपॉजिट का कुछ हिस्सा सेंट्रल बैंक के पास डिपॉजिट करना होता है। ये हम बिल्कुल फर्स्ट चैप्टर के अंदर हमने इस बारे में बात की थी। फिर इसके बाद गवर्नमेंट की पॉलिसी के मुताबिक कोई बैंक भी अपने कैपिटल के 10% से ज़्यादा की अमाउंट एज अ लोन किसी भी एक पार्टी को नहीं दे सकता। थर्ड इसके अंदर जो रिक्वायरमेंट होती है, कोई बैंक भी अपने डायरेक्टर्स को स्पेसिफिक अमाउंट जो कि लीगली असाइन की गई होती है उससे ज़्यादा अमाउंट एज अ लोन नहीं दे सकता। यानी कि जो डायरेक्टर्स हैं उनके लिए भी कोई एक ख़ास अमाउंट तय कर दी जाती है कि इस लिमिट तक का लोन जो है वो असाइन किया जाएगा, इससे ज़्यादा का लोन नहीं दिया जा सकता।
फिर नेक्स्ट इसमें आता है बैंक हमेशा ऐसी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन में इन्वेस्ट करेगा जिसका पोर्टफोलियो या फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रॉन्ग हो। फिर नेक्स्ट इसमें आ जाता है ये लीगली मना है कि ऐसे बिजनेस में बैंक इन्वेस्ट करे जो कि इन्वॉल्व हो गैम्बलिंग में या किसी गैर कानूनी एक्टिविटी में या फिर किसी प्राइवेट इस्टेब्लिशमेंट के अंदर, ठीक है। तो ऐसी जगह बैंक जो है इन्वेस्ट नहीं कर सकता। फिर इसके बाद एट्थ जो इसके अंदर प्रिंसिपल आता है वो आता है financial liability structure. Bank funds को किस जगह इन्वेस्ट किया जाए ये डिपेंड करता है बैंक के फाइनेंशियल स्ट्रक्चर पर, यानी कि ये देखा जाता है कि बैंक के पास जो अमाउंट डिपॉजिट हो रही है वो टाइम डिपॉजिट है या डिमांड डिपॉजिट है। दोनों डिफरेंट केसेस हैं। अगर टाइम डिपॉजिट की बात की जाए तो ये बैंक्स ज़्यादा प्रॉफिटेबल बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि जो अमाउंट डिपॉजिट हुई है वो एक स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम के लिए बैंक के पास रहेगी, और इस केस में बैंक टिल कैश भी अपना कम रख सकता है। जबकि अगर बात की जाए डिमांड डिपॉजिट की तो इसमें इन्वेस्टमेंट पॉलिसी चेंज होती है। इसमें बैंक शॉर्ट टर्म और ईजिली लिक्विडेट हो जाने वाली इन्वेस्टमेंट्स करता है, क्योंकि इस बैंक के डिपॉजिटर्स डिमांड डिपॉजिट करते हैं जो कि कभी भी अमाउंट विड्रॉ कर सकते हैं, और इसी वजह से इस केस में बैंक को टिल कैश भी मेंटेन और ज़्यादा रखना होता है। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने bank funds को समझा कि वो क्या होते हैं और इन फंड्स को बैंक किस तरह इस्तेमाल करते हुए ख़ुद भी प्रॉफिट हासिल करता है और अपने डिपॉजिटर्स को भी एज अ इंटरेस्ट प्रॉफिट देता है। ठीक है, उम्मीद है आज का लेक्चर भी आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ आया होगा। और इस लेक्चर के हवाले से आपका कोई भी सवाल है तो आपने हमसे Facebook पे, Instagram पे और कमेंट सेक्शन में पूछना है। इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरीके से तैयार करना है क्योंकि ये सवाल हमारा एग्ज़ाम्स के हवाले से एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक में आता है। ठीक है, तो इसके नोट्स तैयार करिए, अपने अल्फाज में तैयार करिए ताकि आप लोगों को पेपर देने में आसानी हो। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।